नमस्कार दोस्तों, भारतीय नाट्य कला की कक्षा में आप सबका स्वागत है। सबसे पहले इसके इतिहास को समझेंगे, चलिए शुरू करते हैं। तो भारतीय रंगमंच की परंपरा बहुत प्राचीन रही है। रामायण और महाभारत जैसे महाकाव्यों में इसके ऐतिहासिक और पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं। भरत मुनि द्वारा रचित नाट्यशास्त्र संपूर्ण विश्व में नाट्यकला पर लिखा गया पहला औपचारिक ग्रंथ है। इसमें एकांकी नाटकों से लेकर दस प्रकार के नाटकों का वर्णन किया गया है। जहां पश्चिम में रंगमंच जीवन का वास्तविकता को प्रस्तुत करता है, वहीं भारत में ये आदर्शवाद के निकट है।
ले बेटा इधर ये ले रख। ये क्या? अरे बोनी करा रहा हूँ तेरे नए धंधे की।
भारत में नाट्य कला के विकास को मोटे तौर पर तीन चरणों में विभाजित किया जा सकता है, जैसे शास्त्रीय संस्कृत नाट्यकला, पारंपरिक नाट्यकला और आधुनिक नाट्यकला। तो चलिए सबसे पहले हम शास्त्रीय संस्कृत नाट्यकला को समझते हैं। शास्त्रीय संस्कृत नाट्यकला। भारत में नाट्यकला का प्रारंभ कथात्मक रूप में हुआ। भास, कालिदास, शूद्रक, विशाखादत्त और भवभूति जैसे नाटककारों ने संस्कृत में अनेक नाटकों की रचना की। शास्त्रीय संस्कृत नाट्य रचना का प्रथम उदाहरण हमें उद्घोष द्वारा रचित सारिपुत्र प्रकरण को माना जाता है। भारत में नाट्य मूलतः दो प्रकार के होते थे, जैसे लोकधर्मी और नाट्यधर्मी। लोकधर्मी नाटक में रोजमर्रा के जीवन का वास्तविक चित्रण किया गया है, जबकि नाट्यधर्मी नाटक में इसका संबंध शैलीगत आख्यानों वाले मुखर और प्रतीकात्मक नाटक से था। इसके बाद अब हम भारत में रचित प्रमुख संस्कृत नाटकों की चर्चा करेंगे, जो परीक्षा के लिहाज से बहुत उपयोगी है, जैसे कालिदास के द्वारा अभिज्ञान शाकुंतलम, भवभूति के द्वारा उत्तर रामचरित और विशाखादत्त के द्वारा मुद्रा राक्षस, तो हर्षवर्धन के द्वारा रत्नावली। शास्त्रीय संस्कृत परंपरा में नाटकों को दस प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है, जैसे अंक, भान, दिमा, इथांग्र, नाटक, प्रहसन, प्रकरण इत्यादि कई हैं। भारतीय लोक नाट्य कला संस्कृत नाट्य कला के बाद अब हम भारतीय लोक नाट्य कला को एक एक करके समझेंगे, जैसे मुख्य तौर पर इन्हें तीन वर्गों में बांटा जा सकता है। आइए समझते हैं। अनुष्ठानिक नाट्य कला, मनोरंजन नाट्य कला, वहीं दक्षिण भारतीय नाट्य कला।
तो सबसे पहले हम अनुष्ठानिक नाट्य कला की चर्चा करेंगे, जिसके अंतर्गत प्रमुख नाट्य कलाएं निम्न प्रकार से हैं, जैसे अंकिया नट। असम का ये पारंपरिक लोक नाट्य है। सोलहवीं सदी में इस नाट्य कला का प्रारंभ वैष्णव संत शंकरदेव और उनके शिष्य महादेव ने किया। इस नाट्य कला में कृष्ण की जीवन लीलाओं का चित्रण किया जाता है। इस नाटक को ओपेरा शैली में प्रस्तुत किया जाता है। वहीं ramlila, ये उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोक नाट्य कला है, जिसका उत्तर भारत के लगभग सभी राज्यों में मंचन किया जाता है। रामनवमी के समय तो रामायण का मंचन किया ही जाता है, जिसे पुरुष अभिनेताओं द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। आइए अब जरा समझते हैं रासलीला को। उत्तर प्रदेश के ब्रज क्षेत्र में ये लोक नाटक काफी प्रचलित है। इसमें कृष्ण और राधा के प्रेम कहानियों का मंचन किया जाता है। आइए मनोरंजन नाट्य कला के अंतर्गत कुछ प्रमुख नाट्य को समझने का अब हम प्रयास करते हैं, जो आपके आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। जैसे जात्रा। इस लोकनाट्य का आयोजन मूल रूप से पश्चिम बंगाल में किया जाता है। इसे वैष्णव संत चैतन्य प्रभु द्वारा आरंभ किया गया था। इन्होंने कृष्ण की शिक्षाओं का प्रचार करने के लिए इस माध्यम को चुना। बाद में इसमें लौकिक प्रेम प्रसंग की भी चर्चा की गई है। जात्रा का उपयोग विशेषता पंथ निरपेक्ष ऐतिहासिक कहानियों का वर्णन करने के लिए किया जाता है। आइए अब हम नौटंकी को समझते हैं। नौटंकी उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोक नाट्य है, जिसकी चर्चा अबुल फजल की पुस्तक आईन अकबरी में मिलती है। इसमें नृत्य और संगीत के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता है। इसमें छप्पे, चौबोला और दोहा छंदों का प्रयोग किया जाता है। कानपुर की गुलाबबाई इस नाट्य कला की प्रमुख स्त्री कलाकार रही हैं। आइए अब हम माच को समझते हैं। ये एमपी के मालवा क्षेत्र की प्रमुख लोक नाट्य है, जिसकी शुरुआत सत्रहवीं शताब्दी में हुई थी। माच शब्द मंच और खेल दोनों ही अर्थों में प्रयोग किया जाता है। यह पौराणिक कथाओं पर आधारित होता है, जिसमें बाद में लोक कथाओं को सम्मिलित कर लिया जाता है। इस शैली के धुनों को रंगत कहा जाता है। वहीं अब हम समझेंगे स्वांग क्या है। तो स्वांग पंजाब और हरियाणा का प्रमुख लोकनाट्य है। इस लोकनाट्य शैली में भाव की कोमलता पर बल दिया जाता है। स्वांग की दो प्रमुख शैलियां हैं, जैसे रोहतक और हाथरस शैली। रोहतक शैली में बांगरू यानी कि हरियाणवी भाषा और हाथरस शैली में ब्रिज भाषा का प्रयोग किया जाता है।
ओम नमः परमात्मा।
है सकल जगत आधार। हम सब मिलकर करते हैं प्रभु को नमस्कार हर बार।
आइए तो चलिए अब अपने दूसरे लोकनाट्य की ओर चलते हैं, वो है भांड पाथर। ये जम्मू कश्मीर का पारंपरिक लोकनाट्य है जिसमें संगीत, नृत्य और नाट्य कला का अनोखा संगम होता है। व्यंग, मजाक और नकल के माध्यम से दर्शकों को हंसाने की प्राथमिकता भी की जाती है। इस लोकनाट्य कला के कलाकार मुख्यतः है कृषक वर्ग से आते हैं। आइए अब जरा हम bhavai को समझ लेते हैं। तो ये लोकनाट्य राजस्थान और गुजरात के कच्छ और काठियावाड़ क्षेत्रों में मुख्य रूप से प्रचलित है। इस नाटक का केंद्रीय भाव भक्ति और रुमानी होता है। इस नाट्य कला में सूत्रधार को नायक के नाम से जाना जाता है। आइए अब हम तमाशा लोकनाट्य को समझते हैं जो कि महाराष्ट्र का है और ये लोकनाट्य हास्य रस और कामोत्तेजक दृश्यों के लिए प्रसिद्ध है। इस लोकनाट्य की प्रमुख विशेषता आपको पता है क्या है? इसमें महिला कलाकारों द्वारा पुरुषों की भी भूमिका निभाई जाती है। इसमें समानता लावनी गीतों का भी प्रयोग किया जाता है। तो चलिए अब हम चलेंगे दक्षिण भारत की ओर। क्या आप चलना चाहेंगे? तो चलिए देखते हैं दक्षिण भारत नाट्य कला के अंतर्गत प्रमुख नाट्यों को, जैसे यक्षगान। ये कर्नाटक का पारंपरिक लोक नाट्य है जो पुराणों और मिथकीय कथाओं पर आधारित है। इस लोक नाट्य कला का उद्भव विजयनगर साम्राज्य के दरबार में हुआ था। इसे जकुला वारू नामक विशिष्ट समुदाय द्वारा प्रस्तुत किया जाता था। इसमें संगीत की अपनी विशिष्ट शैली है जो हिंदुस्तानी और कर्नाटक दोनों शैलियों में अलग-अलग है। यक्षगान की कई समानांतर शैलियां हैं जैसे तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र में की जाती है। आइए अब हम कृष्णअट्टम को समझते हैं। तो ये केरल की प्रमुख लोक नाट्य शैली है जो कालीकट के महाराजा मनवेदा के शासनकाल में अस्तित्व में आया। कृष्णअट्टम आठ नाटकों का एक चक्र है जिसे क्रमगत रूप से प्रस्तुत किया जाता है। ये आठ दिनों तक चलने वाला एक उत्सव है और इसकी उपकथाएं भगवान कृष्ण के विषय पर आधारित होती हैं। आइए अब हम मुडियेट्टू को समझते हैं। ये केरल का पारंपरिक लोक नाट्य है जिसे केरल के काली मंदिर में प्रस्तुत किया जाता है। असुर दारिका पर देवी भद्रकाली की विजय को इस लोक नाट्य में चित्रित किया गया है। मुडियेट्टू में सात चित्रों का निरूपण किया जाता है। वहीं थेयम केरल का एक प्रमुख लोकनाट्य है जिसे भगवान का नृत्य कहा जाता है। आत्माओं को खुश करने के लिए विभिन्न जातियों के द्वारा स्थानीय मंदिरों में थेयम का रंगमंच किया जाता है। अब आप समझेंगे कनियन कुथु को। ये तमिलनाडु का पारंपरिक लोक नृत्य है जिसमें केवल सिर्फ पुरुषों के द्वारा ही भाग लिया जाता है। कनियन एक अनुसूचित जनजाति है। इसी समुदाय के नाम के आधार पर इस लोकनाट्य का नाम पड़ा है।
शास्त्रीय नाट्यकला और पारंपरिक नाट्यकला के पश्चात अब हम आधुनिक नाट्यकला को समझने वाले हैं। इसके साथ ही वर्तमान समय की चुनौतियों पर भी थोड़ा नजर डाल लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आधुनिक नाट्यकला, इसे मुख्य रूप से पश्चिम का प्रभाव रहा है। इस अवधि में भारतीय रंगमंच और पश्चिमी रंगमंच के सीधे संपर्क में आई है। पहली बार भारतीय रंगमंच वास्तविक और यथार्थ प्रस्तुतिकरण की दिशा में आगे बढ़ा है। पारसी नाटक कंपनियों ने रंगमंच को आकर्षक और मनोरंजन बनाया। वर्तमान समय की यदि बात करूं तो रंगमंच को पूरी तरह से आधुनिक और डिजिटल बनाया जाता है। अच्छी लाइट की व्यवस्था की जाती है ताकि दृश्य स्वाभाविक लगे और दर्शकों में रोमांच पैदा कर दे। रंगमंच पर यथार्थ दृश्य दिखाने के लिए कभी-कभी विदेशों में जाकर फोटो लेते हैं और पोशाकें संग्रह करते हैं। और इस काल में मनोरंजन के कई विकल्प उभर कर सामने आए हैं, जिस कारण से रंगमंच से फिल्मों की ओर पलायन अधिक बढ़ गया है। तो फिलहाल के लिए इस video में इतना ही। जल्द मिलेंगे फ्राइडे को सेम इसी तरह से एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।